Hi everyone, I am tsunesh and welcome back to the channel. Guys, काफ़ी टाइम से चैनल पर वीडियोस अपलोड नहीं हो पा रही हैं, बट अभी कंटिन्यू वीडियोस अपलोड होंगी। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही एक स्पेशल टॉपिक पर है, जो कि हम सब चाहते हैं कि हमारी लाइफ में हम उसको अप्लाई करें। होता क्या है कि मिडिल क्लास फैमिलीज़ में हमेशा ये क्रेज़ होता है कि हमें रिच दिखना है, और रिच दिखने के लिए हमें या तो गुची या हमें पराडा या हमें कोई भी महँगा ब्रांड हो उसकी चीज़ें हमें यूज़ करनी पड़ेंगी, तब हम जाके कहीं रिच दिख पाएँगे। बट गाइस बिलीव मी, ऐसा नहीं होता। हमें रिच दिखने के लिए, हमें क्लासी दिखने के लिए हमें दो चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक तो कॉन्फिडेंस, जो कि होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सेकंड होती है कुछ टिप्स ऐसे जो आपको अपनी आउटफिट को स्टाइलिंग करते टाइम थोड़े से ध्यान रखेंगे तो आपको डेफिनेटली बहुत ज़्यादा फ़ायदा होएगा। इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे ही टिप्स शेयर करूँगी जो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होंगे। तो अभी वीडियो को ज़्यादा डिले नहीं करते हुए स्टार्ट करते हैं। Let's get started the video. हमारा फर्स्ट पॉइंट है focus on fit. Well fitted जो क्लोथ होते हैं गाइस, वो एकदम अपनी जो लुक होती है उसको बहुत ज़्यादा इवेलुएट कर देते हैं। तो हमेशा हमारा जो फोकस है वो फिटेड क्लोथ पे होना चाहिए। कई बार क्या होता है कि आपने भी देखा होगा, जैसे हम एक तो हमने टेलर्ड क्लोथ पहने हैं, एक हमने रेडीमेड क्लोथ पहने हैं, तो जो हमने टेलर से बनवाए हुए कपड़े होते हैं वो हमें ज़्यादा परफेक्टली आते हैं एज़ कंपेयर टू जो रेडीमेड होते हैं। तो हमेशा ट्राई करें कि जो आपके कपड़े हो वो रेडीमेड ना होकर टेलर्ड कपड़े हों, क्योंकि उससे क्या होता है कि हमारी जो ओवरऑल फिटिंग है वो बहुत अच्छी आती है और जो पूरा जो फोकस होता है वो हमारा फिटिंग के ऊपर जाता है। और जब हम, जब कोई भी सामने से हमें जब फिटेड क्लोथ पहने देखता है तो उसके दिमाग में हमेशा हमारा एक रिच लुक क्रिएट ही होता है।
तो हमेशा अपने कपड़ों की फिटिंग को प्रायोरिटी दें। हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है न्यूट्रल कलर्स। न्यूट्रल कलर्स जो होते हैं वो एक ओवरऑल हमारी जो पर्सनालिटी है उसको एनहेंस करते हैं। न्यूट्रल कलर्स में आते हैं ब्लैक कलर हो गया, वाइट कलर हो गया, नेवी, ग्रे, इस टाइप के जो कलर्स होते हैं ना वो थोड़े से एलिगेंट होते हैं और वो इजीली मिक्स एंड मैच जाते हैं। दैट्स वाई उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है। तो हमेशा ट्राई करें कि न्यूट्रल कलर्स पहनें। थर्ड जो हमारा पॉइंट आता है वो आता है क्वालिटी ओवर क्वांटिटी। ऐसा नहीं है कि हमारे पास बहुत सारे कपड़े हों, लेकिन जितने भी हो उनकी क्वालिटी है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपके पास दस जोड़ी कपड़े हैं लेकिन बहुत ही चीप क्वालिटी के हैं, एज़ कंपेयर टू आपके पास पाँच जोड़ी कपड़े हैं लेकिन बहुत ही क्लासी लगते हैं वो। आपकी जो वार्डरोब है जब उसमें वो रखे होते हैं तो अलग से ही कपड़े बोल रहे होते हैं। कुछ आप इसमें चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे आप एक ब्लेज़र रख सकते हैं अपनी वार्डरोब में, वेल टेलर्ड जो ब्लेज़र होता है, टेलर से स्टिच करवाया हुआ जो ब्लेज़र होता है आप वो रख सकते हैं।
एक कोई वाइट शर्ट आप रख सकती हैं, अच्छे से आप फुटवियर रख सकती हैं। तो मीन्स हमेशा है ना क्वालिटी की बजाय क्वांटिटी की बजाय आप क्वालिटी को प्रेफरेंस दीजिए। जो क्वालिटी पीसेस होते हैं ना वो आपके एंटायर लुक को एकदम एनहेंस कर देते हैं। नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट आता है वो आता है एसेसरीज़। एसेसरीज़ में आपकी जैसे वॉच होगी, आपका हैंडबैग हो गया, आपने हाथ में कोई ब्रेसलेट डाला है, इस टाइप की जो एसेसरीज़ हैं आप उनमें इन्वेस्ट कर सकती हैं। आपने एक अच्छी सी वॉच पहनी है और कुछ भी नहीं पहना है तो वो बहुत ही एक डिसेंट सा लुक देती है। इस तरीके से आपने एक हाथ में वॉच डाली, एक हाथ में आपने ब्रेसलेट डाल लिया, उससे भी ओवरऑल लुक बहुत अच्छा आता है। आपके हाथ में एक अच्छा सा हैंडबैग है और आपने ओवरऑल बस बहुत ही simple से कपड़े पहने हैं तो भी आपका जो लुक है वो बहुत इन्हेंस होता है। नेक्स्ट जो टिप है वो आती है ग्रूमिंग। पर्सनल ग्रूमिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हमारे बाल कैसे हैं, हमारे नेल्स कैसे हैं, हमारी जो स्किन है उसका टेक्सचर कैसा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। तो हमें टाइम टू टाइम अपनी ग्रूमिंग पर भी ध्यान देना चाहिए। हमारे जो बाल हैं वो टाइम टू टाइम कटे हुए होने चाहिए, नेल्स हमारे कटे हुए होने चाहिए। अगर हम बड़े भी रख रहे हैं तो हमारी जो नेल्स है वो एकदम नीट एंड क्लीन होने चाहिए। तो हमें ग्रूमिंग पर भी काफ़ी ध्यान देना चाहिए, उससे भी जो इम्पैक्ट है वो बहुत अच्छा पड़ता है। नेक्स्ट जो टिप आती है जिसका हमें ध्यान रखना चाहिए वो होता है हमारा confidence. Guys believe me, confidence is the key. अगर हम बहुत अच्छे तरीके से अगर हम रेडी हैं और हम कॉन्फिडेंट नहीं हैं, हमने बहुत अच्छा आउटफिट भी पहना, बहुत महंगा आउटफिट भी पहना है और हम अगर कॉन्फिडेंट फील नहीं कर रहे तो कोई फ़ायदा नहीं है ऐसे महंगे कपड़े पहनने का। Walk and carry yourself with confidence, क्योंकि इससे क्या होगा कि आपकी जो लुक है वो बहुत ही एकदम डिसेंट और एकदम कॉन्फिडेंट और क्लासी लुक क्रिएट होती है कॉन्फिडेंस से। तो कॉन्फिडेंस तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हमेशा अपने आप को कॉन्फिडेंस के साथ कैरी करें। नेक्स्ट जो टिप आती है वो आती है मिक्स एंड मैच की। क्योंकि हमने पहले भी डिस्कस किया है कि हमें न्यूट्रल कलर्स पहनने चाहिए। न्यूट्रल कलर्स क्यों पहनने चाहिए? क्योंकि उनको हम किसी के भी साथ मैच कर सकते हैं। तो हमेशा अपनी वार्डरोब में ऐसी चीज़ें रखें जिनको आप एक क्रिएटिव तरीके से पहन सकें, मिक्स एंड मैच करके अपने कपड़ों के साथ पहन सकें। जैसे आपने अगर आपके पास अगर ब्लैक कलर की कुर्ती है तो आपने उसके नीचे वाइट कलर का प्लाजो डाल लिया, आपके पास वाइट कलर की कुर्ती है तो आपने उसके नीचे मरून कलर का प्लाजो डाल लिया, मरून कलर की पैंट डाल ली। इस तरीके से आप मैच एंड मिक्स करके आप अपने कपड़ों को और भी स्टाइलिश तरीके से क्रिएटिव बनाकर पहन सकते हैं। एक सबसे ज़्यादा चीज़ है कि हमेशा अपने कपड़ों को simple रखें, जितना simple हो सके उतना simple रखें। ज़्यादा मीन्स एम्ब्रॉयडरी या ज़्यादा मतलब भरे भरे कपड़े उतने अच्छे नहीं लगते जितने कि जो simple जो पैटर्न्स होते हैं, simple लाइंस जो होती हैं या कुछ फ्लोरल पैटर्न्स हो गए, वो जितने अच्छे लगते हैं उससे, उसके कंपैरिजन में जो भी एम्ब्रॉयडरी वाली हमने जो चीज़ें पहनी है तो वो इतनी अच्छा इतना अच्छा लुक नहीं देती। तो आप हमेशा अपने कपड़ों को ट्राई करें कि simple रखें। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक है वो आता है कि pay attention to your fabric. हमेशा ये इम्पॉर्टेंट है कि आपने कैसा फैब्रिक चूज़ किया है। हमेशा कॉटन, सिल्क ये कुछ ऐसे फैब्रिक हैं जो हमेशा आपको एक रिच लुक देते हैं, ना कि आपने जैसे अगर हमने सैटन पहना है, शिफॉन पहना है, वो इतना अच्छा लुक नहीं देते एज़ कंपेयर टू हमने एक कॉटन की कुर्ती पहनी है तो वो ज़्यादा फॉर्मल और ज़्यादा क्लासी लुक देती है। जितनी simple हमने एक कॉटन की कुर्ती पहनी है एज़ कंपेयर टू हमने कोई एम्ब्रॉयडरी वाली कुर्ती पहनी है तो वो एक कॉटन वाली कुर्ती है ना, वो ज़्यादा डिसेंट लुक देगी। तो आप इन सब चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। ये कुछ टिप्स थे जो आपकी आपको काफ़ी हेल्प करेंगे आपकी जो स्टाइलिंग है उसको इम्प्रूव करने के लिए, आपकी जो लुक है उसको थोड़ा सा एनहेंस करने के लिए, थोड़ा सा क्लासी और रिच बनाने के लिए। सो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को भी आप प्रेस करके रख सकते हैं ताकि अब मैं जो आगे कंटिन्यू वीडियोस अपलोड करूँगी तो सबसे पहले आपको उनका नोटिफिकेशन मिले। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you soon, bye.